हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। कैसे हैं आप? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से ग्रो करते होंगे। YouTube channel smart fish farming में आप सभी का स्वागत है। मैं मत्स्य पालक, आपका दोस्त, आपका भाई आशीष यादव। किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम आप सबको बताएंगे कि जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि Fish_Farming में आंध्र प्रदेश मछली पालन में सबसे आगे है। तो जब हम लोगों के दिमाग में ये आता है कि आंध्र प्रदेश मछली पालन से रिलेटेड हम लोग आ, कुछ पूछते हैं तो आंध्र प्रदेश का जब नाम आता है तो हम लोगों के एक समय आ, एक दिमाग में एक इमेज बनता है कि बहुत हाईटेक मछली पालन है ना, बहुत हाईटेक तरीके से मछली पालन होता होगा और वहाँ पे आदमी नहीं मशीनें मछलियों को फीड खिलाती होंगी। तो ये बहुत सारे लोग आ, ऐसा सोचते हैं। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम आप सबको बताएंगे कि आंध्र प्रदेश में मछलियों को क्या खिलाया जाता है, क्या खिला करके मछलियों को बड़ा किया जाता है। वहाँ पे रोहू वन के जी का रोहू नब्बे रुपये से लेकर के सौ रुपये पर केजी बिकता है। तो आखिर उनकी प्रोडक्शन कास्ट कितनी आती है, इतना आगे वो कैसे हैं, क्या खिलाते हैं? क्योंकि Fish_Farming में जो 75% कास्ट आता है टोटल कास्ट का, वो फीड का ही आता है। तो वहाँ पे कमर्शियल तरीके से मछली फीडिंग कराई जाती है, कमर्शियल फीड पे, फैक्ट्री फीड पे, या फिर ट्रेडिशनल या परंपरागत विधि से मछली पालन किया जाता है। इस टॉपिक पे आज हम आपको डिटेल से जानकारी देंगे। तो किसान भाइयों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको वीडियो के माध्यम से मछली पालन से संबंधित इसी तरह नई-नई जानकारियाँ आप सबके साथ शेयर करते रहेंगे। तो किसान भाइयों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। चैनल के एक छोटे से इंट्रो के बाद फिर आपको हम डिटेल से बताते हैं, समझाते हैं कि आंध्र प्रदेश में मछली पालन कैसे किया जाता है, आंध्र प्रदेश हमसे मछली पालन में आगे क्यों है, वहाँ पे मछलियों को क्या खिलाया जाता है कि 90 से 100 रुपये में एक केजी की रोहू मिल जाती है और उतने रुपए में तो हमारे यहाँ बहुत सारे 80% किसान तैयार नहीं कर पाते हैं। तो किसान भाइयों, चलिए हम आप सबको बताने की कोशिश करते हैं कि आंध्र प्रदेश हम लोगों से मछली पालन में सबसे आगे क्यों है। तो सबसे आगे होने का बहुत सारे रीज़न हैं, जो मेन मेन टॉपिक है उसी पे हम आपको पहले बता देते हैं, फिर उसके बाद बताते हैं कि वहाँ पे मछलियों को क्या खिलाया जाता है। तो सबसे पहला जो आंध्र प्रदेश मछली पालन में आगे है, उसका सबसे पहला क्या कारण है, वहाँ की टेक्नोलॉजी।
टेक्नोलॉजी में आंध्र प्रदेश हमसे आगे है। दूसरा क्या है? वाटर क्वालिटी। मैं आपको डिटेल से समझाता हूँ, पहले लिख देता हूँ। Water quality, soil quality, big pond, climate, यही कुछ पाँच छह मुख्य कारण हैं जिसके वजह से आंध्र प्रदेश हमसे मछली पालन में आगे नहीं, बहुत आगे है। ठीक है, एक चीज़ और लिख देते हैं, एक नया चीज़ ऐड कर लेते हैं, थिंकिंग। अब थिंकिंग क्या लिखा मैं आपको डिटेल से समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे मैंने लिखा है टेक्नोलॉजी, है ना। तो मछली पालन में टेक, वहाँ पे बहुत सारी टेक्नोलॉजी है। और हाँ, एक चीज़ देखिए और मैंने भूल गया, वो भी इम्पोर्टेंट है, फीड रेट। फीड रेट है ना। अब सभी को हम बारी बारी से समझाते हैं। टेक्नोलॉजी, वहाँ पे मछली पालन में टेक्नोलॉजी ज़्यादा है, है ना। और हम लोगों के यहाँ जैसे यूपी, बिहार, एमपी वगैरह में वहाँ पे इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है। ये भी एक कारण है कि आंध्र प्रदेश मछली पालन में हमसे आगे है। वाटर क्वालिटी, वहाँ का जो पानी है ना, आप देखेंगे कभी अगर आप गए होंगे तो देखेंगे कि वहाँ पे जो पानी है वो पानी का क्वालिटी ही अलग है। मछली पालन के लिए वहाँ का पानी ही अलग है। जैसे हम लोग कहते हैं बायोफ्लॉक टेक्नोलॉजी, तो बायोफ्लॉक जितना इंडोनेशिया में सक्सेस है उतना हमारे इंडिया में सक्सेस नहीं है। बायोफ्लॉक असल में इंडोनेशियन टेक्नोलॉजी है ना, इंडोनेशिया से आया हुआ है। तो इंडोनेशिया का जो क्लाइमेट है, वहाँ का जो वातावरण है, वो बायोफ्लॉक, बायोफ्लॉक पे सूट करता है। हालांकि हमारे इंडिया का भी सूट करता है, लेकिन जितना वहाँ का सूट करता है, मैंने देश ही भूल गया, हाँ इंडोनेशिया, उतना यहाँ का नहीं। तो वाटर क्वालिटी, तो आंध्र प्रदेश का वाटर क्वालिटी ही अलग है। सॉइल क्वालिटी, वहाँ की मिट्टी भी अलग है, है ना। यहाँ पे दुनिया भर की मिट्टी लाल, पीली, हरी, पीली, नीली, जैसे कि यहाँ पथरीली मिट्टी है तो आईएमसी का विकास नहीं होगा, कार्प का विकास नहीं होगा। बालू मिट्टी है तो आईएमसी कार्प का, आईएमसी कार्प का विकास नहीं होगा। तो वहाँ पे जो वाटर क्वालिटी है और सॉइल क्वालिटी, इन दोनों को हम सबसे मुख्य, मुख्य कारण हम मानते हैं वाटर क्वालिटी, क्योंकि हम सारे चीज़ों में टेक्नोलॉजी यहाँ पे भी ला सकते हैं, बड़ा पाउंड यहाँ पे भी बना सकते हैं, क्लाइमेट को तो नहीं चेंज कर सकते हैं, थिंकिंग को यहाँ भी चेंज कर सकते हैं, फीड रेट में यहाँ भी थोड़ा सा हम कम में प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन जो वाटर क्वालिटी, सॉइल और क्लाइमेट, ये तीनों चीज़ें जो है ना, वो एक मेन कारण है आंध्र प्रदेश का मछली पालन में हमसे आगे होने का। वाटर क्वालिटी वहाँ की मिट्टी भी अलग है। जो मिट्टी की क्वालिटी है वहाँ पे बहुत बेस्ट है। अब मिट्टी की जब आपकी ज़्यादा मिट्टी और सॉइल क्वालिटी जब आपका बेस्ट रहेगा तो वो नेचुरल जो फ़ीड होता है, नेचुरल फ़ीड जिसको हम प्लेंटॉन कहते हैं, वो बहुत अधिक मात्रा में बनते हैं, है ना। हम लोग जितना खाद वगैरह प्रयोग करते हैं उतना नहीं बनेंगे जितना वो ऑटोमेटिक वहाँ पे बनते रहते हैं। तो वहाँ का पानी और वहाँ की मिट्टी अलग है। और बिग पॉन्ड यहाँ पे देखे होंगे हमारे यहाँ अगर कोई गांव का किसान है तो फिर वो बोलता है मैं खूब बड़ा सा तालाब बनाने जा रहा हूँ। तो कि अगर आप पूछेंगे कितना बड़ा सा, वो बोलेंगे पॉइंट फाइव एकड़ का बड़ा बड़ा पाउंड। यहाँ पे एक हेक्टेयर का पाउंड बड़ा पाउंड कहलाता है, वहाँ पे एक हेक्टेयर का पाउंड नर्सरी होता है। मैक्सिमम तालाबें वहाँ के पाँच एकड़ से प्लस हैं, पर पर पाउंड पाँच एकड़ से ऊपर है। तो अगर मछलियों को अगर रहने के लिए घर जब खूब बड़ा मिलेगा तो फिर उनका ग्रोथ बहुत अच्छा होगा, वो तालाब जल्दी सूखता नहीं है। हमारे यहाँ क्या कमी है, हर साल तालाब को बनवाते हैं। फर्स्ट ईयर तालाब बना, मिट्टी को अगले साल निकाल देंगे, भैया बंधा टूट रहा तो मिट्टी को निकाल देंगे। एक साल बना, वो बंजर हो गई ज़मीन, एक साल पानी उसमें रहा, सड़े गले पदार्थ पड़े, थोड़ा सा उपजाऊ बनी, फिर उसको अप्रैल में सुखा करके निकाल देंगे। हर साल ये करते रहते। वहाँ पे बीस बीस साल तीस तीस साल हो गया, तालाबें सूखती नहीं है, मछली पकड़ते रहते करते रहते, जिससे क्या है नेचुरल फीड अधिक मात्रा में बनता है, इस वजह से उनका ग्रोथ अच्छा होता है, है ना, एफ सी आर कम आता है। और बिग पॉन्ड, बिग पॉन्ड में वहाँ बहुत बड़े बड़े तालाबें हैं, पचास पचास एकड़ की, सौ सौ एकड़ की तालाबें हैं ना, सौ सौ एकड़ का तालाब है, आप लोग को नहीं मालूम होगा, गवर्नमेंटेड डैम पाँच पाँच सौ एकड़ के होते हैं। बहुत सारे लोगों का मेरे पास फ़ोन आता है, जैसे कि खास करके महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात, इन तीनों राज्यों में कि डैमें जो है पाँच पाँच सौ एकड़ की हैं, है ना। तो यहाँ पे जैसे ब्लैक कार्प वाले वीडियो में मैंने बता दिया था कि किसी आ, आ, एक वीडियो में मैंने बता दिया था हाइब्रिड कतला वाले में कि किसी किसान भाई का फ़ोन आया था आंध्रा से, उनके पास टू फाइव जीरो एकड़ लैंड थी, वो हाइब्रिड कतला मांग रहे थे। तो लोगों को विश्वास ही नहीं हो रहा था। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया, भाई टू फाइव जीरो एकड़ समझते हो क्या बोल रहे हो, थोड़ा सोच के बोलो, है ना। तो वो सोच ही है ना, जिसकी जो आधे एकड़ का एक एकड़ का तालाब सोचेगा बहुत बड़ा हो गया, तो उसके सामने टू फाइव जीरो रखेंगे तो उसके लिए तो बड़ा है, है ना। लेकिन आया था वो रियल है। तो बिग पॉन्ड, वहाँ का क्लाइमेट, वहाँ का जो वातावरण है। अच्छा, यहाँ पे मछली पालन कब क्या कब किया जाता है? अप्रैल में सीड स्टॉक करेंगे, अप्रैल में। मार्च में सोचते हैं करने के लिए, सोचते हैं कि मार्च में सीड स्टॉक करेंगे, लेकिन होता कब है? अप्रैल में। क्यों नहीं होता है? सीड नहीं मिल रहा है।
जो सीड है, बच्चा है, वो बच्चा नहीं मिल रहा। तालाब मेंटेनेंस चल रहा, हर साल मेंटेनेंस हो रहा। अप्रैल में, अब फिर बोलते हैं अप्रैल से कब तक जाएगा भैया? लास्ट नवंबर, नवंबर, लास्ट नवंबर जाएगा। क्यों? दिसंबर, जनवरी, फरवरी, थ्री मंथ। ये जो थ्री मंथ होते हैं ना, तीन महीने, ये थ्री मंथ हमारे यहाँ मछली पालन किया नहीं जाता, क्योंकि हमारे यहाँ का जो क्लाइमेट है वो तीन महीनों में ठंडियाँ पड़ती हैं। और जब ठंडियों में जब ट्वेंटी डिग्री से नीचे आता है, बीस डिग्री से नीचे आता है तापमान, तो फिर मछलियों का ग्रोथ रुक जाता है, है ना। जैसे कि मान लीजिए अगर आपका पंद्रह डिग्री है, पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड है, दस डिग्री सेंटीग्रेड है, पाँच डिग्री सेंटीग्रेड है, बहुत सारी जगहों पे ऐसे है जो तीन डिग्री दो डिग्री तक आ जाता है, तो फिर मछलियों का ग्रोथ रुक जाता है वो तीन महीने, तो फिर वो पूरा कल्चर ही खराब कर देता है। अप्रैल से मिलता, मान लीजिए अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, आठ महीने। अब ये बताइए जो मही जो मछली बारह मंथ में एक केजी की होगी, ठीक है, अगर हम उसे अप्रैल में करेंगे तो फरवरी तक लगभग तैयार होगी, तो फिर तीन महीना चला जाता है और किसान भाई का कल्चर ही खराब हो जाता है। नवंबर में मछली बढ़ेगी नहीं, अप्रैल में तालाब को सुखवा करके फिर से उसको उपजाऊ है मिट्टी, तालाब की मिट्टी उपजाऊ है, फिर उसे बंजर बनाना रहता है हर साल। ये चीज़ें ये है, है ना। फिर उसके बाद क्या होता है कि हाफ के जी छः सौ ग्राम पे सेल कर देते हैं, तो फिर उनका एफ सी आर ज़्यादा पड़ता है, बेनिफिट कम होता है। तो वहाँ का क्लाइमेट ऐसा नहीं, वहाँ पे बारहों महीने मछली पालन की जाती है। वहाँ दिसंबर जनवरी में भी मछलियों का ग्रोथ खूब अच्छे से होता है। सबसे मुख्य रीजन है जानिए water quality, soil quality, climate, पानी, मिट्टी, वातावरण वहाँ का। वहाँ पे ठंडियाँ ज़्यादा नहीं पड़ती हैं। ठंडियाँ ही मेन रीजन है जो हम लोगों को उन लोगों से पीछे ढकेलता है। थिंकिंग, वहाँ की सोच। अब देखिए ये बहुत बड़ा चैप्टर है थिंकिंग, ये भी एक बहुत बड़ा चैप्टर है। अब किस हिसाब से बहुत बड़ा चैप्टर है, अगर देखिए वहाँ पे क्या है कि अगर एक लाख रुपए कमाने के लिए किसी को अगर एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार रुपये दे देंगे, देने से अगर आप एक लाख एक लाख रुपये कमा सकते हैं या बहुत सारा ज्ञान अर्जित कर सकते हैं, तो वहाँ पे लोग दे देंगे, वहाँ पे लोग दे देंगे। लेकिन हमारे यहाँ क्या है, अगर किसी को बोला जाए कि मैं आपको सारी चीज़ें सिखाएंगे, सारी चीज़ें बताएंगे, मछली पालन में मैं आपको आगे बढ़ाऊंगा, आपको घाटा लगने नहीं दूंगा, और अगर आप एक लाख रुपया कमा रहे हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि आप दो लाख रुपया कमाएं। लेकिन अगर हमसे उनसे दो चार हज़ार रुपये की मांग लेंगे तो नहीं देंगे। वो यूट्यूब से देख करके ही सीखेंगे, वो वैसे ही करेंगे, खुद सीखेंगे। तो इस हिसाब से लड़खड़ाते रहते हैं। बहुत लोगों को लगता है कि एक एकड़ के तालाब से अगर एक लाख रुपया बच जाता है तो उन्हें लगता है हम बहुत ज़्यादा कमा रहे हैं, मैक्सिमम कमा रहे हैं, है ना। वहाँ पे ऐसा नहीं है, वहाँ पे लोगों को सीखने की चाहत है, वहाँ पे लोगों को सीखने की चाहत है, वो लोग सीखते हैं, पैसे को ज़्यादा वैल्यू नहीं देते हैं, क्योंकि अगर आपको कहीं से ज्ञान मिल रहा है ना, आपके बिजनेस के बारे में कहीं से ज्ञान मिल रहा, ट्रेनिंग मिल रहा, तो वहाँ पे लोग सीखते हैं, आगे बढ़ते हैं, एक दूसरे से शेयर करते हैं। लेकिन ये हमारे यहाँ यही थोड़ी सी कमी है। फीड रेट, अब फीड रेट क्या है, जो हम मछली को दाना खिलाते हैं, ठीक है, जो हम मछली को दाना खिलाते हैं पर केजी, आप मान के चलिए पर केजी वहाँ पे पाँच रुपये सस्ता मिलता है, पाँच रुपये सस्ता मिलता है पर केजी, क्योंकि जो हमारा ट्रेवल चार्ज है ना, ट्रांसपोर्ट चार्ज है, वो ज़्यादा लग जाता है वहाँ से यहाँ आने तक, क्योंकि बहुत सारी बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियाँ आंध्रा साइड, आंध्रा कोलकाता साइड में ही हैं, जैसे कि मत्स्य बंधु वगैरह हो गया, तो उधर ही है, तो उनका ये भी कम पड़ता है। अब जिनको हज-, ह-, जिनको दस टन, बीस टन, पचास टन, सौ टन दाना खिलाना हुआ, तो उस हिसाब से वो बहुत ज़्यादा कास्ट पड़ जाता है। तो ये केवल दाने की ही रेट में जोड़े, अगर हम, हम, हम सौ, अस्सी रुपये मछली को तैयार कर रहे हैं तो पचहत्तर रुपये में वो सीधे सीधे तैयार कर देंगे। और उनका बड़ा ग्रोथ, जैसे मान लीजिए हम, हम अगर I M C का पालन कर रहे हैं तो इसका एफ सी आर आ रहा वन पॉइंट फाइव, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, F C R आ रहा one point five, F C R one point five का मतलब क्या हो गया, डेढ़ के जी मछली को दाना खिला रहे हैं तो वो एक के जी वेट गेन कर रही है, यानी कि डेढ़ के जी दाना खा करके एक किलो की हो रही है। वहाँ पे वन पॉइंट थ्री के जी खिला करके एक के जी कर लेंगे। अब उनका 200 ग्राम दाना बचा, तो 200 ग्राम दाना बचा तो जब मछली बेचेंगे तो उसमें से घटा देंगे, बारह चौदह रुपया मान लीजिए जो भी हुआ 200 ग्राम दाने का, वो घटा देंगे। अब हमारा एफ सी आर ज़्यादा आ रहा है, इनका कम आ रहा है। हमारा तालाब एक एकड़ आधे एकड़ का है, इनका तालाब पचास एकड़ का, दस एकड़ का, बीस एकड़ का, तो उसमें मछली का ग्रोथ तेजी से होता है। और अगर हम वहाँ पे आ, पालन की बात करें तो ये चीज़ें तो हो गई कि मछली पालन में आंध्रा हमसे आगे क्यों है, है ना, तो ये चीज़ें आपको मैंने बता दिया। अब वहाँ पे पालन कैसे की जाती है, वहाँ पे ट्रेडिशनल फार्मिंग की जाती है। अब ट्रेडिशनल का मतलब हम क्या देख सकते हैं कि परंपरागत विधि है ना, हम लोग के दिमाग में बसता आंध्रा, यानी कि बहुत हाईटेक तरीके से मशीनें मछलियों को दाना खिला रही हैं, मशीनें हार्वेस्ट कर रही हैं, मशीनें सब कुछ कर रही हैं, है ना। लेकिन ऐसा नहीं, वहाँ पे परंपरागत विधि से दाना ज़्यादा खिलाया जाता। अच्छा, आप लोगों को एक फैक्ट बता रहा हूँ कि यहाँ पे अगर एक टाइम फंगासियस को दाना नहीं खिलाया जाता है तो कहा जाता है कि अब वेट तो घट ही जाएगा। वहाँ पे हफ्ते में एक बार फंगासियस को दाना खिलाया जाता है। बहुत सारे लोग होंगे ऐसे भी लोग होंगे जो पर डे खिलाते होंगे, दो टाइम तीन टाइम जो भी हो, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बड़े-बड़े तालाबे हैं, दस-दस एकड़ में फंगासियस का पालन कर रहे हैं, जिसको हम बैखी प्यासी जासर भी कहते हैं। हफ्ते में एक बार दाना।
नीचे, है ना? तो वो भी एक तरीका है, उस पर भी वीडियो बना देंगे किसी, किस हिसाब से ग्रोथ लेते हैं हफ़्ते में एक बार दाना खिला करके। तो वहाँ पे परंपरागत विधि से पालन करने, परंपरागत विधि का मतलब जैसे सरसों की खली हो गई, रास पालिश हो गई, है ना, बहुत सारा यू हम लोग करते हैं, बैग फीडिंग हो गया तो और सारा फीडिंग हो गया जो गुड़ के आकार का बना करके डालते हैं, टब में लेकर के खिलाते हैं। तो ये सारी विधियाँ वहाँ पे अपनाई जाती हैं, जिसके वजह से जो हमारा एफसीआर है वो कम आता है। एफसीआर कम होने का सबसे बड़ा कारण वहाँ पे क्या है, तालाबें बहुत बड़ी बड़ी हैं, पुरानी तालाबें हैं, उसमें नेचुरल फीड, प्राकृतिक भोजन मछलियों के लिए ज़्यादा उपलब्ध है, जो एफसीआर को घटाने में मदद करता है और वहाँ पे परंपरागत विधि से मछली पालन किया जाता है। जैसे मान लीजिए अगर आप यहाँ पे मछली पालन कर रहे हैं परंपरागत विधि से तो आपका दस महीना लग रहा है, और कमर्शियल से कर रहे हैं तो आपका मान लीजिए आठ महीना लग रहा है, ठीक है। तो वो परंपरागत से ही उनका आठ महीना लगेगा क्योंकि वहाँ पे तालाबें बड़ा हैं, है ना। तो इस वजह से वहाँ पे रोहू नब्बे रुपये के जी बिकती है, नब्बे रुपये के जी। यहाँ पे नब्बे रुपये हम लोग तैयार नहीं कर पाते, है ना। तो इस चीज़ को आ, समझना हुआ। और किसान भाई इस टॉपिक पे एक और वीडियो आप लोग के बना देंगे कि वहाँ पे मछलियों को फीडिंग किस प्रकार खिलाया जाता है, क्योंकि अगर हम इसी वीडियो में बताएँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का क्लेम आता है कि यार इतनी लंबी वीडियो बनाने की क्या ज़रूरत है, आप दो मिनट में ही सारी चीज़ें बता दो। तो दो मिनट में तो खाना नहीं खा पाते हैं, तो फिर बिजनेस के बारे में इंफॉर्मेशन कैसे ले पाएंगे, है ना। थोड़ा सा थोड़ा टाइम, दस मिनट टाइम दे करके सीखिए, लेकिन ऐसा सीखिए फिर किसी से पूछने को फिर पूछना ना पड़े। अगर इस टॉपिक पे कहीं और वीडियो दिख रहा है तो आप बोलिए कि हमें तो कंप्लीट मालूम है। बार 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 देखने से बेकार है कि एक ही बार थोड़ा सा टाइम देख करके दे करके सारी जानकारियां ले ली जाएं, है ना। इसी वजह से हमारा वीडियो थोड़ा सा लंबा होता है। हम कोशिश करते हैं कि जो किसान भाई एकदम नीचे हैं, जो शुरू भी नहीं किए हैं, दो साल बाद शुरू कर देंगे, वो भी समझ जाएं, और जो दस साल से फार्मिंग कर रहे हैं वो भी समझ जाएं। किसी को, किसी की कोई आपत्ति ना रहे कि हमारे वर्ग के लिए नहीं है, हम जैसों के लिए नहीं है, इनका वीडियो, इनका वीडियो बहुत जो अपर लेवल के हैं उनके लिए है, या इनका वीडियो जो बहुत लोअर लेवल के हैं उनके लिए। मेरा वीडियो सभी के लिए, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि मछली पालन में आंध्रा हमसे आगे क्या है, बहुत सारे टॉपिक को बताएं, जैसे technology, water quality, soil quality, big pond, climate, thinking, feed rate, ऐसी करके और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना। तो आ, किसान भाइयों आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा कि आंध्र प्रदेश मछली पालन में आगे क्यों है, और ये भी समझ में आया होगा कि वहाँ पे कमर्शियल पे फार, फार्मिंग की जाती है, ट्रेडिशनल पे की जाती है ना। तो परंपरागत विधि से वहाँ मछली पालन ज़्यादा किया जाता है। परंपरागत विधि का मतलब सरसों की खली, राइस पालिश वगैरह। तो किसान भाइयों आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा।
तो किसान भाई अगर ये वीडियो आपको समझ में आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और किसान भाइयों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमें सपोर्ट करें। जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, हमें सपोर्ट करेंगे तो हमारा भी एक कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि हम आप सबके लिए इसी तरीके का और भी रिसर्च वगैरह करके अच्छी अच्छी जानकारियाँ आप लोगों के साथ शेयर करते रहें, जिससे कि आप लोग का जो नॉलेज है वो डे बाय डे गेन करता जाए और एक अच्छे आप मछली पालक बन सकें, कम जगह में हाई डेंसिटी में करके हाई प्रोडक्शन आप ले सकें, अच्छा मुनाफा कमा सकें। और किसान भाइयों, अगर आप मछली पालन की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्प्ले के बगल में मिल जाएगा और हम आपको चलिए बता भी देते हैं, हमारा व्हाट्सअप नंबर है six three eight six zero eight two seven zero four. यानी में यानी अगर हिंदी में इसको बोलें तो तिरसठ छियासी जीरो बयासी सात सौ चार। तो किसान भाइयों, अभी के लिए आपसे विदा लेते हैं। कल एक मछली पालन से रिलेटेड इसी तरीके का नया जानकारी लेकर के आप सबके सामने फिर उपस्थित होंगे। तो अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद।